Hello friends, welcome to my YouTube channel Extrinsic Coaching. आज हम सॉल्व करने वाले हैं गुजरात सर्कल का 2013 JTO LICE का Question Paper Solution, जो BSNL का इंटरनल एग्जाम होता है उसके बारे में बात करेंगे। इस Question Paper में बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs है। अगर आपकी branch electronics and communication engineering या तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग या तो Computer साइंस इंजीनियरिंग या तो Electrical इंजीनियरिंग है या तो Instumentation इंजीनियरिंग आपने किया हुआ है, तो बहुत इंपॉर्टेंट MCQ जो पीटे हुए सिक्स क्वेश्चन होते हैं, जो बार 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 एग्जाम में पूछते हैं, वो सारे MCQ आपको इस Question Paper में मिल जाएंगे। मैं आपको सेशन वाइज बताता भी जाऊंगा कि इस क्वेश्चन कौन से सब्जेक्ट से आया हुआ है। हम टेक्निकल पार्ट का क्वेश्चन Solution जो PAPER Solution है वो कर रहे हैं। फर्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन जो थे नॉन टेक्निकल पार्ट के थे, तो उसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं। ऑलरेडी इस Question Paper सीरीज में इससे पहले जो एग्जाम हुआ था उस टाइम पे मैंने ऑलरेडी सिक्सटीन Question Paper जो है वो सॉल्व करवाए हुए हैं, जो आपको Playlist में मिल जाएगा पूरा। और बहुत सारे इंपॉर्टेंट MCQ है, सारे 2022 से लेकर 2013 तक के जितना भी एग्जाम बीच में हुए हैं सबके Question Paper Solution डिटेल में आपको मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लेना है, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना है, और अब तक आपने अगर लाइक बटन के प्रेस नहीं किया है तो फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकॉन पर प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं इसे important MCQs question paper solutions रखूँ यहाँ पे तो आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे है, which of the following is not a data model. तो यहाँ पे जो दिया हुआ है very first question that is from the subject DBMS, जो आपका सब्जेक्ट है Computer साइंस IT सब में आता है, वहां से इस Question Paper पूछा हुआ है इस क्वेश्चन जो है वो। तो रिलेशनल डेटाबेस मॉडल तो होता है, नैरो डेटा मॉडल भी होता है। देखो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे, लेकिन ये सारे बेसिक क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको बार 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 जो रिपीटेडली जो आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप दोगे तो आपको पता चलेगा कि रिपीटेडली इस क्वेश्चन बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे हुए भी है और बार बार पूछते भी हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर क्या आएगा, अल्गोरिथमिक डेटा मॉडल आएगा, क्योंकि ऐसा डेटा मॉडल जो है वो नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, below is not data model ऐसा पूछा हुआ है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is a term of DBMS. इसमें से कौन सा DBMS का टर्म है ऐसा दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं, अगर आप प्राइमरी आंसर की आप मतलब प्रोविजनल आंसर की जो होता है उसकी बात करोगे तो उसमें बहुत सारे आंसर गलत है, जिसकी भी हम बात करेंगे। जैसे कि इस क्वेश्चन है तो उसका प्रोविजनल आंसर की में आंसर जो दिया हुआ है वो गलत है। हाँ, क्योंकि यहाँ पे देखो क्या पूछा है, which of the following is term of DBMS. तो ये टपल भी हम यूज करते हैं, एट्रीब्यूट तो होता ही है, कार्डिनलिटी भी होता है DBMS में। तो यहाँ पे जो इस क्वेश्चन में आंसर आना चाहिए वो डाइवर्सिटी आंसर आना चाहिए। अगर ऐसा दिया हुआ हो which of the following is not a term of DBMS, ऐसा क्वेश्चन है तो डाइवर्सिटी आंसर आना चाहिए, लेकिन जो टर्म दिया हुआ है तो ये तीनों आंसर करेक्ट है, इसलिए एक मार्क जो है एग्जाम में दे दिया था। Then which of the following is not key of DBMS ऐसा पूछा हुआ है। तो देखिए कौन सा की नहीं है ऐसा पूछा हुआ है। तो कैंडिडेट की बिल्कुल होता है, बेसिक की नहीं होता, फॉरेन की होता है, ऑल्टरनेट की होता है। तो बेसिक की ऐसा कोई की नहीं होता DBMS में। मैंने DBMS में कीज पे जो इंपॉर्टेंट MCQ पूछते हैं और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस पर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, पूरा कीज को डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। वो वीडियो भी मैं आपको जो है मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, तो वो भी एक बार देख लेना, क्योंकि की जो है उस कॉन्सेप्ट से जनरली हर एक एग्जाम में अगर आप प्लेसमेंट की भी प्रिपरेशन कर रहे हो कोई भी एग्जामिनेशन के लिए, तो उसमें भी की के रिलेटेड जो है DBMS बहुत ही बेसिक है और वहाँ से क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं। तो वो एक लेक्चर जो है एक बार बिल्कुल 15-20 मिनट का ही है, वो एक बार देख लेना। Next, which of the following is not a user of DBMS system, ऐसा दिया हुआ है, इसमें से कौन सा DBMS सिस्टम का यूजर नहीं हो सकता। तो एप्लीकेशन सिस्टम होता है, एंड यूजर होता है, जैसे कि हम आप थ्री सीमा आर्किटेक्चर की बात करो तो तीन लेवल होते हैं, हाँ, तो उसमें रिमोट यूजर नहीं होता। फिजिकल स्टोरेज सिस्टम एनालिसिस भी होता है, रिमोट यूजर जो है वो DBMS में नहीं होता। नॉट अ यूजर पूछा हुआ है, तो आंसर क्या आएगा, ऑप्शन ए रिमोट यूजर जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पे है। नेक्स्ट क्या पूछा हुआ है, which one of the following is not a level database implementation, ऐसा पूछा हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया थ्री स्टेप आर्किटेक्चर में तीन लेवल होते हैं, तो उसमें फिजिकल लेवल होता है, कॉन्सेप्चुअल लेवल होता है और फिर व्यू लेवल होता है। उसमें लिंक लेवल ऐसा कोई लेवल नहीं होता। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। यहाँ पे आप देखना सारे क्वेश्चन जो एक में प्रिंटिंग मिस्टेक है, बाकी सब में क्या पूछा हुआ है, नॉट, हाँ क्या नहीं है ऐसा ऐसा पूछा हुआ है। जब भी ऐसा नेगेटिव क्वेश्चन पूछे तो उस क्वेश्चन को दो बार पढ़ो। हाँ, काफी लोग यहाँ पे गलती करके आ जाते हैं और बाद में अगर ये ऑप्शन तो सिमिलर दी है तो आपको पता चल जाएगा, अगर ऑप्शन सिमिलर नहीं होता है तो गलत आंसर मार्क करके आ जाते हैं। Next, which of which is not one of the three sub language of SQL ऐसा पूछा हुआ है। हाँ, कौन सा नहीं है, देखो फिर भी यहाँ पे भी ऐसा ही पूछा हुआ है, तो कौन से कौन से है आपको पता है तो पता चल जाएगा कौन से कौन से नहीं है। जैसे कि डीडीएल होता है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज बिल्कुल होता है, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज ये भी होता है, डेटा कंट्रोल लैंग्वेज ये भी होता है, डेटा रिस्टोर लैंग्वेज ऐसा कोई लैंग्वेज नहीं होता। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। देखो फिर से मैं बोल रहा हूँ, यहाँ क्या पूछा हुआ है, not one of the three language ऐसा पूछा हुआ है, तो ऑप्शन डी जो आएगा वो बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर है। Next, which one of the following is not ANSI SQL data type ऐसा पूछा हुआ है। इसमें से कौन सा आंसी एसक्यूएल डेटा टाइप नहीं है, तो कैरेक्टर होता है, फ्लोट होता है, न्यूमेरिक होता है, फुल्स ऐसा कोई डेटा टाइप नहीं होता। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। A condition or check applicable on a field or set a field is called। हाँ, ये पूछा हुआ है यहाँ पे आपका क्या होगा, मतलब आपका एसक्यूएल का क्वेश्चन है। आप DBMS में अगर एसक्यूएल की बात करो तो ये सारे DBMS सब्जेक्ट के ही एसक्यूएल के क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो आपका क्या सेट ऑफ फील्ड को क्या कहते हैं, कंडीशन को क्या कहते हैं, ऐसा पूछा हुआ है, तो उसको कंस्ट्रेंट कहते हैं एसक्यूएल में। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, a key that can uniquely identify tuple within the relation across a different table. हाँ, डिफरेंट टेबल में मुझे यूनिकली आइडेंटिफाई करना है किसी को, तो मैं कैसे कर सकता हूँ? मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है जो DBMS वाला प्राइमरी का लेक्चर है उसमें, कि आपको एक आइडेंटिटी चाहिए, हाँ, जिससे आप कोई भी टेबल में चले जाओ वहां पे वो नंबर सेम रहेगा। जैसे कि रोल नंबर है, स्टूडेंट का डेटाबेस की बात करें तो क्या रहेगा, रोल नंबर रहेगा। हाँ, क्योंकि एज, आप नेम, सिटी, इन सब की बात करो तो वो तो मल्टीपल एट्रीब्यूट्स हो सकता है। यहाँ पे रोल नंबर ऐसा होता है जो आपका यूनिक टपल होगा। हाँ, एक एट्रीब्यूट आपको ऐसा चूज करना है जो आपका यूनिक हो, जिससे आप टेबल को, आप कोई भी टेबल में चले जाओ हर जगह पे वो यूनिक ही होना चाहिए, तो वो क्या होता है, प्राइमरी की होता है। तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे वो बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है टीसीपी स्टैंड्स फॉर। टीसीपी का मतलब क्या होता है? अब यहाँ पे DBMS का क्वेश्चन जो है वो खत्म हुए। यहाँ से आपके जो क्वेश्चन है वो डेटा कम्युनिकेशन के क्वेश्चन है, तो इसकी बात करेंगे। टीसीपी स्टैंड्स फॉर, टीसीपी का मतलब होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। ये जो है आपका ऑप्शन सी जो है वो correct answer. Data communication and networking, DCN जो आपका सब्जेक्ट था, मतलब आप काफ़ी लोग कम्युनिकेशन नेटवर्किंग या सर्किट नेटवर्क ऐसा भी बोलते हैं। आपका जो सर्किट नेटवर्क मतलब वो वाला नेटवर्क नहीं जहाँ पे आप थेवेनिन थियरम पढ़ते हो। हाँ, आपका जो कम्युनिकेशन नेटवर्किंग है पूरा उसकी यहाँ पे बात है। तो यहाँ पे ये पहला जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या आएगा, सी आंसर आएगा। Next question, which one of the following is not a switching technique, ऐसा पूछा हुआ है। तो देखिए सर्किट स्विचिंग होता है, मैसेज स्विचिंग होता है, पैकेट स्विचिंग होता है, इन सब का हम यूज करते हैं। कंट्रोल स्विचिंग ऐसा कोई स्विचिंग नहीं होता, तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। Next question, cat five gives a data grade transmission speed up to. तो यहाँ पे भी देखिए एम्बिग्यूटी है इस क्वेश्चन में थोड़ी, क्योंकि कैट फाइव जो है वो अबव हंड्रेड एमबीपीएस कोई भी डेटा, मतलब अप टू वन जीबीपीएस डेटा है जो वो बिल्कुल दे सकता है। तो यहाँ पे सारे आंसर करेक्ट है। हाँ, कैट फाइव ई अगर आप बात करो उसके अलग अलग क्लास है, तो अगर आप कैट फाइव ई की बात करो, हाँ जैसे फाइव ई क्लास होता है कैट का, तो वो जो है आपको up to hundred Mbps and up to one Gbps भी स्पीड दे सकता है। तो यहाँ पे हंड्रेड एमबीपीएस भी करेक्ट आंसर है, ये थाउजेंड एमबीपीएस भी करेक्ट आंसर है और वन जीबीपीएस भी करेक्ट आंसर है। इसका मतलब यहाँ पे ये तीनों जो है ये करेक्ट आंसर है, इसीलिए यहाँ पे नॉट पूछा होता तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर आता है। ऐसे क्वेश्चन इस Question Paper में बहुत सारे हैं जहाँ पे नॉट पूछना है वो भूल गए हैं या तो प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया जिसकी वजह से मल्टीपल करेक्ट आंसर जो है वो हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो question number 63, which one of the following is a guided media, ऐसा पूछा हुआ है। इसमें से कौन सा गाइडेड मीडिया है ऐसा पूछा हुआ है। तो यहाँ पे आपका यूटीपी जो होता है वो गाइडेड मीडिया होता है, जैसे कि आपका ऑप्टिकल फाइबर केबल है, आपका कोएक्सियल केबल है, आपका ट्विस्टेड पेयर केबल है, ये सारा क्या है, ये आपका सब सारा जो है वो गाइडेड मीडिया है। आप ऐसा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 64 जो है, a network which connects different network over large distance through a switching unit is called. मतलब लार्ज डिस्टेंस डिफरेंट नेटवर्क कौन कनेक्ट करेगा, वैन कनेक्ट करेगा, वैन को क्या कहते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर, ये तो शायद सबको आता है। Next, which one of the following star, ring, bus, graph, mesh are network topology. तो देखिए स्टार टोपोलॉजी होता है, बिल्कुल होता है, रिंग होता है, बिल्कुल होता है, बस होता है, बिल्कुल होता है, मैश भी होता है। तो इसमें से ग्राफ नहीं होता, मतलब 1 2 3 5, 1 2 3 5 कौन सा सही है, option B is the correct answer. तो यहाँ पे 1 2 3 5 जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। Next question, which one of the following is not advantage of bus topology, ऐसा पूछा हुआ है। इसमें से कौन सा बस टोपोलॉजी का एडवांटेज नहीं है। देखिए यहाँ पे नॉट एडवांटेज ऐसा पूछा हुआ है, तो short cable length, simple wiring advantage है, not single point of total failure ये भी एडवांटेज है। इश्यू टू यहाँ पे पूछा हुआ है, इश्यू टू एक्सटेंड ये भी मतलब ऐसा भी होता है। तो ईजी फॉल्ट डायग्नोसिस हम बस में नहीं कर सकते, क्योंकि बस में अगर आपका केबल में सिंगल पेयर ब्रेक हो गया तो उसको डायग्नोज करना बहुत ही मुश्किल है। हाँ, तो इसके लिए ये एडवांटेज बस टोपोलॉजी का नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा हुआ है आपका R J forty five, R J forty five का तो आप बहुत यूज करते हो लाइन केबल में, तो उसमें उसका फुल फॉर्म पूछा हुआ है। तो आर जे फोर्टी फाइव का फुल फॉर्म क्या होता है, रजिस्टर जैक फोर्टी फाइव। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन बी जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो an intelligent device use to connect separate segment of LAN and acting as a filter network, file network ऐसा पूछा हुआ है। यहाँ पे थोड़ा स्कैनिंग कट गया है। तो filter network traffic based on the MAC address is known as. देखो यहाँ पे क्या पूछा हुआ है, ऐसा कौन सा इंटेलिजेंट डिवाइस है जो सेपरेट सेगमेंट ऑफ लैन को कनेक्ट करता है, हाँ, और नेटवर्क को फिल्टर करता है यूजिंग द मैक एड्रेस, मतलब ये मैक एड्रेस है तो यहाँ पे अलग नेटवर्क ये एड्रेस, तो ऐसा कौन करता है, ऐसा ब्रिज नहीं करता है, ऐसा स्विच करता है। तो ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। तो ये क्वेश्चन जो थे सारे डीसीएन के क्वेश्चन थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको सारे दिए हुए हैं वो कम्युनिकेशन के क्वेश्चन है, जिसमें रेडियो कम्युनिकेशन और आपका basic communication, analog, digital communication सब कुछ आ गया। तो यहाँ पे हम बात करते हैं इस क्वेश्चन की, a message sent by a remote server to reside in host machine and send back to the server and the browser request a page from the server is called. इसे क्या कहेंगे? ये जो क्वेश्चन है आपका सिंपली आपका बेसिक IT का क्वेश्चन है जिसको हम कुकी कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए आएगा, जैसे वेब पेज वगैरह होता है। अब उस क्वेश्चन जो है सारे कम्युनिकेशन का है। In a communication system noise is most likely to affect the signal. Noise जो है वो किसको अफेक्ट करता है कम्युनिकेशन में, कहाँ पे अफेक्ट करता है? नॉइस जो है वो चैनल में फिट करता है, सो इन द चैनल आएगा। सो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, indicate the full statement modulation is use to. Modulation का यूज हम क्यों करते हैं, आपको फुल स्टेटमेंट बताना है, ऐसा पूछ रहे हैं। देखो यहाँ पे ये भी आप यहाँ ध्यान से पढ़ना। हाँ, modulation use to separate different transmission बिल्कुल कर सकते हैं। And so that intelligence may be transmitted over the long distance. हाँ, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन के लिए तो हम मॉड्यूलेशन करना कंपलसरी है। Allow the use of practicable antenna, हाँ प्रैक्टिकेबल एंटेना यूज कर पाए, अदरवाइज तो हम प्रैक्टिकेबल एंटेना यूज नहीं कर पाएंगे। जैसे कि एंटेना आपका एच होता है लैम्डा बाई फोर, और आपका मॉड्यूलेशन नहीं करेंगे तो लो फ्रीक्वेंसी होगा, तो एंटेना हाइट मुझे किलोमीटर में जाए जो प्रैक्टिकेबल नहीं है। तो यहाँ पे फुल स्टेटमेंट क्या है, रिड्यूस द बैंडविड्थ यूज। तो ये जो है मॉड्यूलेशन का एडवांटेज नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। इस क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है। Next question, indicate which one of the following is not advantage of FM over AM. इस क्वेश्चन आपके JTO LIC में बहुत बार पूछा हुआ है। अगर आप सारे PAPER सॉल्व करोगे तो आपको तीन चार बार तो इस क्वेश्चन मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे लोअर बैंडविड्थ रिक्वायर्ड नहीं होता है। एफएम में मुझे ज़्यादा बैंडविड्थ चाहिए एएम के कंपैरिजन में। एफएम का बैंडविड्थ जो होता है वो 200 किलोहर्ट्ज होता है, एएम का तो सिर्फ 10 किलोहर्ट्ज होता है। So lower bandwidth is required जो है वो एडवांटेज नहीं है एफएम का। देखिए नॉट एडवांटेज, यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछे हुआ है नेगेटिव लॉजिक क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना चाहिए। Next question, question number 73, frequencies in UHF range normally propagate by means of. UHF मतलब क्या होता है आपका अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, मतलब स्पेस वेव। तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा डी जो है वो करेक्ट आंसर है। Next question, tropospheric scatter is use with the frequency in the following range. Tropospheric scatter जो आपका यूज होता है वो जैसे हमने अभी बात की ट्रोपोस्फियर मतलब अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, तो यूएचएफ में होता है। सो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पे आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है जो एंटेना का है, antenna that is circularly polarise, वो कौन सा होता है, हेलिकल एंटेना होता है। ये भी पीटा हुआ क्वेश्चन है, आपको नेक्स्ट एग्जाम में भी इस क्वेश्चन जो है वो पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाँ, कौन सा एंटेना सर्कुलरली पोलराइज होता है, हेलिकल एंटेना है, बहुत सारे एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है। Next question, the output from a laser is monochromatic, this means that is, मतलब मोनोक्रोमेटिक आउटपुट है, इसका मतलब क्या है, मोनोक्रोम, मोनोक्रोम मोनो मतलब सिंगल, मोनोक्रोमेटिक मतलब सिंगल फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो आएगा वो बिल्कुल सही आंसर आएगा। Next question, the most common modulation system use for telegraphy. ये क्वेश्चन भी पिटा हुआ क्वेश्चन है। इवन आपका जो JE LIC का एग्जाम होता है उसमें भी इस क्वेश्चन, हालांकि वो सिलेबस में नहीं है फिर भी पूछ लेते हैं। तो सबसे ज्यादा टेलीग्राफी में हम एफएसके का यूज करते हैं, that is frequency shift keying. Option A जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पे आएगा। Next question, indicate which of the following system is digital. ये क्वेश्चन भी पीटा हुआ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी बहुत सारे एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है। पीपीएम, पीडब्ल्यूएम, पीएफएम, ये सारे Analog मॉड्यूलेशन टेक्निक है। डिजिटल कौन सा होता है, पीसीएम, आपका पल्स कोड मॉड्यूलेशन, जिसका आप बहुत ज़्यादा यूज करते हो BSNL में। Next question, फुल डुप्लेक्स ऑपरेशन क्या करता है? Full duplex operation requires two pair of cable बिल्कुल चाहिए। देन फुल डुप्लेक्स ऑपरेशन में can transfer data in both direction at once बिल्कुल कर सकता है। Requires modem at both end of the circuit बिल्कुल चाहिए मुझे, एक ट्रांसमिट के लिए एक रिसीव के लिए मॉडेम चाहिए। तो ऑल ऑफ अबव जो है एज यूजुअल जैसे आपका Question Paper में होता है वैसे ही ऑल ऑफ अबव यहाँ पे सही आंसर है। अब देखिए आपका जो लास्ट Question Paper हुआ था अभी 2022 का जो अगस्त में हुआ, उसमें स्टूडेंट ने मुझे बताया कि सर उसने लोगों ने क्या कर दिया था, ऑल ऑफ अबव मतलब जो होता है मतलब all of the options are correct ऐसा ऑप्शन ए में रख दिया था। हाँ, तो ये ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है। मैंने आपको बताया था कि 99% चांस ऑल ऑफ अबव करेक्ट और करेक्ट भी था 99% ऑल ऑफ अबव, लेकिन वो ऑप्शन ए में रख दिया था। फिर आप वो भी नहीं पढ़ोगे कि ऑप्शन ए में रखा है कि डी में रखा है, तो फिर दिक्कत हो जाएगा। हाँ, तो फिर आप जो है वो आ, सही होके भी गलत करके आ रहे हो, इसका मतलब ये हुआ, मतलब ब्लाइंडली जो है आपको आंसर मार्क नहीं करना है। हाँ, फिर क्या होगा, एक मार्क से रह जाओगे। हाँ, स्टूडेंट का ऐसा ही हुआ, एक मार्क से कट ऑफ नहीं निकला, तो फिर वो वही क्वेश्चन सही हो गया होता तो सीधा 1.25 प्लस हो जाता है ना, तो उसका जो है वो एग्जाम क्लियर हो गया होता। ठीक है, अब दूसरी बार एग्जाम उसको नहीं देना पड़ता। तो ऐसे क्वेश्चन मतलब ऑप्शन को शफल कर रहा है, ये सब आपको गौर करना है। हाँ, मैंने बताया कि ऑल ऑफ अबव है तो ऑल ऑफ ब्लाइंडली मार्क करके आ जाओ, तो वो भी डी ही होता है ऐसा नहीं होता, वो ऑप्शन भी हो सकता है। Okay, next question, microwave links are generally preferred to coaxial cable for television transmission because they have less overall phase distortion, they are cheaper of their greater bandwidth और of their relative immunity to the impulse noise. तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, because they have less overall phase distortion. Microwave links का हम यूज करते हैं हाँ टेलीविजन ट्रांसमिशन में, क्योंकि जितना फ्रीक्वेंसी हाई होगा उतना आपका फेज डिस्टोर्शन कम होगा। आपका फेज डिफरेंस जो होता है, पाथ डिफरेंस जो होता है, उस पर डिपेंड रहता है two pi by lambda microwave में, उसमें हमें डिटेल में अभी जाना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, telephone traffic is measured in terms of in erlangs. हाँ, इसमें टेलीफोन ट्रैफिक का मेजरमेंट किया जाता है। इस क्वेश्चन आपका जेएलएसए में बहुत बार पूछा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो बॉड रेट। बॉड रेट क्या होता है, मैंने आपको शायद बताया था इससे पहले भी एक बार। आपका जो बॉड रेट होता है that is bit rate divide by two होता है, आप ऐसा कह सकते हो। हाँ, लॉग टू एम एक्चुअली होता है। जब अलग अलग अगर आप एम टाइप अगर आप बात करो मॉड्यूलेशन स्कीम्स की, तो यहाँ पे कोई भी नहीं दिया है, मतलब आपका सिंपल पूछा हुआ है। तो आप baud rate is equal to आप क्या कह सकते हो, देखो baud rate is equal to twice the bandwidth होता है कि लेस होता है, तो equal to twice the bandwidth of ideal channel होता है, क्योंकि आपका जो बीट रेट होता है वो डिवाइड बाई टू होता है, आपका आर बी एन एफ एस होता है। हाँ, तो आपका बॉड रेट होगा that is equal to twice the bandwidth of the ideal channel होगा। तो आपका बॉड रेट और बीट रेट का आपको रिलेशन आना चाहिए, और फिर बीट रेट का और बैंडविड्थ का रिलेशन आपको आना चाहिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप इजीली कर पाओगे। तो अगेन इस क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा हुआ है, बॉड रेट क्या होता है, <clears throat> twice the bandwidth of the ideal channel. Okay, ऐसा होता है।
Next, in active region operation of a transistor. Active region मतलब कैसा रीजन, जहां पे आपका दो जंक्शन, ट्रांजिस्टर में आपके दो जंक्शन होता है, एक होता है आपका एमीटर बेस जंक्शन और एक होता है कलेक्टर बेस जंक्शन। अगर ये दोनों फॉरवर्ड बायस में, इस क्वेश्चन सारे पूछे हुए तो मैं आपको सारा यहाँ पे ही बता देता हूँ। हाँ, अगर ये दोनों फॉरवर्ड बायस है तो आपका ट्रांजिस्टर जो है वो किस में होगा, सेचुरेशन में होगा। अगर ये दोनों रिवर्स बायस में है तो आपका ट्रांजिस्टर जो है वो किस में होगा, कट ऑफ में होगा। और अगर ये फॉरवर्ड बायस आपका एमीटर जंक्शन और कलेक्टर जंक्शन रिवर्स बायस है तो आपका ट्रांजिस्टर जो है वो एक्टिव रीजन में होगा। तो लाइन में तीन क्वेश्चन पूछ लिए हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा, एमिटर जंक्शन फॉरवर्ड बायस और कलेक्टर जंक्शन जो है वो रिवर्स बायस ऐसा आएगा। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यही पूछा हुआ है, where JE and JC are respectively emitter and collector junction in the cut off region operation of the transistor. इसका मतलब क्या होगा कि दोनों जो है वो किसमें है, रिवर्स बायस में है आपका। ईडीसीएस क्वेश्चन है सारे, तो बहुत JE and JC are in the reverse bias, option B यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next question, in saturation region क्या आएगा, सेचुरेशन रीजन में दोनों फॉरवर्ड बायस में होना चाहिए, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। Next question, avalanche breakdown result basically due to, तो यहाँ पे देखो दोनों पूछा हुआ है, एवालांच और जेनर का आपको ब्रेकडाउन जो होता है उसका डिफरेंस आपको आना ही आना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। तो एवालांच ब्रेकडाउन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन का मल्टीप्लिकेशन होता है, उसकी वजह से कहते हैं, जिसे कहते हैं इंपैक्ट आयोनाइजेशन। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर है। और जेनर ब्रेकडाउन जो होता है due to strong electric field होता है। हाँ, इसके बाद ये क्वेश्चन आगे आएगा, उसके बाद हम आगे करेंगे। Next, three terminal of IGBT. अब आईजीबीटी के तीन टर्मिनल कौन से कौन से होते हैं, कलेक्टर, एमीटर और बेस नहीं होता, आईजीबीटी में गेट होता है, इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर। तो इसके लिए यहाँ पे आपका डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। Which one of the following statement is true, तो आपका मॉसफेट कौन सा कंट्रोल डिवाइस है, बीजेटी कौन सा कंट्रोल डिवाइस है, ये पूछा हुआ है। तो आप ये याद रख लो, आपका जो एफईटी होता है, इन शॉर्ट बेसिक आपका जो एफईटी होता है वो आपका वोल्टेज कंट्रोल होता है, और बीजेटी जो होता है वो आपका करंट कंट्रोल होता है। तो मॉसफेट जो है वोल्टेज कंट्रोल है और बीजेटी जो है वो करंट कंट्रोल डिवाइस है। बीजेटी में आप आई, आई बी ऐसी तीन करंट की बेसिकली बात करते हो, जबकि एफईटी में आपका जो वोल्टेज होता है ड्रेन वोल्टेज, आपका सोर्स वोल्टेज, आप उसकी बात करते हो, और गेट वोल्टेज इसकी हम बात करते हैं। ओके, तो MOSFET is a voltage control device, BJT is the current control device. इस क्वेश्चन कोई भी एग्जामिनेशन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, algorithm is use, algorithm का यूज हम क्यों करते हैं, तो ये आपका Computer ऑर्गेनाइजेशन के रिलेटेड सारे क्वेश्चन हैं। अल्गोरिदम जो है इसका हम यूज करते हैं to describe a set of procedure by which given result is obtain. तो ऑप्शन सी जो यहाँ पे दिया हुआ है वो सही आंसर है। मतलब कौन सा प्रोसीजर हम फॉलो करेंगे, एल्गोरिथम कैसा डिजाइन करेंगे जिससे हम इजीली उसके बाद उसका प्रोग्रामिंग जो है वो कर पाए, एनालिसिस जो है वो कर पाए, इसलिए एल्गोरिथम को बनाया जाता है। Next, a language which a computer can understand. Computer कौन सा लैंग्वेज समझता है? Computer क्या है? Computer मशीन है, तो Computer मशीन लैंग्वेज समझेगा, तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next question, Fortran programming language is commonly use for. हाँ, फोर्ट्रान प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है वो कॉमनली यूज होता है for the mathematical problem solving, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, a bus connected between the CPU and the main memory that permits transfer of information between the main memory and the CPU is known as. हाँ, ये भी सीओ में अगर आपको ये पढ़ना है डिटेल में तो मेरा एक लेक्चर वन शॉट लेक्चर है, हाँ, मतलब आपका टू ओवर एंड 25 मिनट में ऑलमोस्ट मैंने पूरा पूरा सीओ कवर कर लिया है, जो मैंने बोर्ड पे पढ़ाया हुआ है वो लेक्चर ऑलरेडी आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा और देख लेना। ये सारे क्वेश्चन आप इजीली कर लोगे लेक्चर देखने के बाद। हाँ, तो यहाँ पे जो आंसर दिया हुआ है, मतलब जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या आएगा? मेमोरी बस आएगा। ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, in the C programming language which one of the following type of operator have the highest precedence. तो हाईएस्ट प्रेसिडेंस किसका होता है? एरिथमेटिक ऑपरेटर का होता है। सो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर आएगा। Mnemonics code and the variable names, mnemonics किसमें हम यूज करते हैं? न्यूमोनिक्स हम असेंबली लैंग्वेज में यूज करते हैं, तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। And instruction cycle is made of of instruction cycle जो होता है आपका, मतलब क्या होता है इंस्ट्रक्शन साइकिल, मतलब कितने साइकिल चाहिए आपको एग्जीक्यूट कंप्लीट प्रोग्राम। हाँ, इसे कहते हैं इंस्ट्रक्शन साइकिल। तो इंस्ट्रक्शन साइकिल मतलब एक भी होता हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। सो वन और मोर एग्जीक्यूट साइकिल आप ऐसा बिल्कुल कह सकते हो। Okay, so option A correct answer आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं 96, The register which holds the address of the location to or from which data are to be transferred is known as. जहां से आपका डेटा ट्रांसफर होता है उसे कहते हैं मार। हाँ, मतलब एम ए आर, आपका एम ए आर होता है, एम बी आर होता है, अलग अलग रजिस्टर मैंने आपको बताया, वो लेक्चर पूरा देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, जिसे कहते हैं मेमोरी एड्रेस रजिस्टर। तो ऑप्शन सी यहाँ पे जो है वो करेक्ट आंसर है। Next question, the stack pointer in 8085 microprocessor, stack pointer कितने बिट का होता है? 16 बिट का होता है। और which point the stack memory location. So option A जो यहाँ पे बिल्कुल दिया है वो सही है। Next question, program counter is used to store the address of the next instruction to be fetch. बहुत ही पीटा हुआ क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें यहाँ पे ऑप्शन एक करेक्ट आंसर है। हाँ, इस क्वेश्चन को आपको मतलब काफी लोग गलतियां करके आते हैं। प्रोग्राम काउंटर ऑलवेज क्या शो करता है, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सा आएगा। काफी बार वर्ड में लिख के देते हैं कि 2045 हेक्स जो है एड्रेस अभी मेरा पॉइंटर है, तो प्रोग्राम काउंटर का लोकेशन क्या होगा, तो प्रोग्राम काउंटर जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन फेच होने वाला है मतलब उसका नेक्स्ट एड्रेस जो होगा वो शो करेगा always. Okay, next USART chip. पहले तो बताते हैं, किसी को पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि USART का फुल फॉर्म क्या होगा। हाँ, USART का मतलब होता है यूनिवर्सल सिंक्रोनस एसिंक्रोनस रिसीवर और transmitter use for the serial communication using the R S third two three two आपका जो मतलब सॉरी कम्युनिकेशन के प्रोटोकॉल का यूज़ करते हो। तो मतलब यू एस आर टी जो होता है वो कैसा ऑपरेशन है, वो फुल डुप्लेक्स ऑपरेशन है। हाँ, काफ़ी जगह पे आपको दिख जाएगा full duplex operation but can not work in the asynchronous mode, ऐसा नहीं है। ये उसका फुल फॉर्म ऐसा है, वो आपका सिंक्रोनस एसिंक्रोनस दोनों मोड में काम कर सकता है। यूनिवर्सल सीरियल ट्रांसफर के लिए इसका यूज़ किया जाता है। सिंक्रोनस है तो सिंक्रोनस हो, रिसीवर है तो ट्रांसमीटर हो, दोनों में यूज़ कर सकते हैं। हाँ, इसीलिए ये R S two three two protocol का यूज़ करके ये चिप के बारे में इस क्वेश्चन जो है ये भी काफ़ी एग्जाम में काफ़ी बार पूछा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 100 की बात करते हैं। Which one of the following is example of spool device. हाँ, स्पूल डिवाइस कौन सा है ऐसा पूछा हुआ है। तो यहाँ पे आपका स्पूल डिवाइस क्या होता है पहले इसकी बात करते हैं। हाँ, जनरली आपका जो लाइन प्रिंटर होता है use to print the output of the number of jobs, उसको मतलब स्पूल डिवाइस कहा जाता है। हाँ, लाइन प्रिंटर जो आपका यूज़ करते हैं उसको स्पूल डिवाइस कहते हैं। स्पूल का मतलब क्या है? स्पूल जो है वो acronym for the simultaneous peripheral operation online, इसका फुल फॉर्म ऐसा होता है। हाँ, आपका जो S P double O L, इसका फुल फॉर्म क्या होता है मैं रिपीट करता हूँ। हाँ, साइमल्टेनियस पेरिफेरल ऑपरेशन ऑनलाइन, इसका फुल फॉर्म ऐसा होता है। स्पूलिंग जो है that is a process in which the data is temporary held to be use and executed by a device, program और द सिस्टम। हाँ, डेटा को सेंड किया जाता है, फिर स्टोर किया जाता है मेमोरी में और अदर कोई भी वोलेटाइल स्टोरेज है उसमें, अनटिल द प्रोग्राम और computer request it's for execution. जब तक मतलब एग्जीक्यूशन के लिए बुलाया नहीं जाता तब तक वहाँ पे उसको रखा जाता है। हाँ, spooling work like a typical request queue और the spool where data instruction and process from the multiple source are accumulated for the execution later on. The most common use of the spooling is printing. मतलब सबसे ज़्यादा जो यूज होता है स्पूलिंग का वो प्रिंटिंग में यूज होता है। हाँ, जैसे कि document formatted for printing are stored in the queue at the speed of the computer then receive and print at the speed of the printer. Multiple processor can write a document to spool without waiting and can perform other task while the spooler process operates the printer. बाकी सब जो है अलग अलग टास्क करेंगे, स्पूलर जो है आपका सिर्फ और सिर्फ प्रिंटर को एक्सेस करेगा। तो यहाँ पे जब भी स्पूल के बारे में आपको पूछे रिलेटेड टू प्रिंटर जो है ऑप्शन दिया हुआ है वो सही आंसर आएगा। सो ऑप्शन ए जो यहाँ पे हो बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, number of bits needed to address the four K memory. K memory जो ऑलवेज होता है वो always two raise to address line to data line होता है। तो यहाँ पे आपको एड्रेस लाइन दिया हुआ है फोर के मतलब टू रेस टू ट्वेल्व, हाँ, के मतलब होता है टू रेस टू टेन, फोर मतलब टू रेस टू टू, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा टू रेस टू ट्वेल्व आएगा। तो ये ट्वेल्व जो है क्या है एड्रेस लाइन है। तो कितने बिट्स आपको चाहिए फोर के मेमोरी के लिए? ट्वेल्व बिट्स चाहिए। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। इसके बाद जो क्वेश्चन है अगेन आपका Electrical इंजीनियरिंग के क्वेश्चन है, बेसिक Electrical इंजीनियरिंग पोर्शन है उससे क्वेश्चन है। In transformer maximum efficiency occurs when, transformer maximum efficiency कब होता है? ये क्वेश्चन भी आपके बहुत सारे एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है, पीटा हुआ क्वेश्चन है। जब iron loss equal to copper loss हो जाएगा तो आपका एफिशिएंसी मैक्सिमम होगा। मैंने ऑलरेडी पहले एक्सप्लेन ये सारा कर दिया है, तो अब मैं उसको है डिटेल में बाद में बाद में एक्सप्लेन करूंगा। आपको सारे क्वेश्चन Solution देख लोगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। In a Induction motor consist of main parts. Induction motor में मेनली स्टेटर एंड रोटर दोनों होता है। सो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसी जनरेटर और alternator operates on the principle of. AC generator alternator जो है that is work on the Faraday's law of electromagnetic induction. इस क्वेश्चन आपका JE LICE में पूछा हुआ है, इस क्वेश्चन पीटा हुआ क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, unit which indicates the rate at which the energy is expanded. इसको क्या कहते हैं? इस यूनिट को कहता है आपका पावर। पावर मतलब आपका वॉट, मतलब वाट, हाँ, W A double T. Next question, a peak voltage in AC wave is always, peak voltage in AC wave is always greater than और equal to the average voltage. तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next, at resonance the RLC series circuit behaves as a, at resonance RL circuit behaves as a pure resistive, XL equal to resonance क्या हो जाएगा, एक्सएल इक्वल टू एक्सी हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, आपका जो मतलब रिएक्टिव पार्ट है वो निकल जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक्टिव पार्ट मतलब रेजिस्टिव पार्ट जो है आपका वो सिर्फ बचेगा। हाँ, मतलब आपका ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पे आएगा, प्योर रेजिस्टिव सर्किट होगा। हाँ, रेजोनेंस कब होता है, जब आपका वोल्टेज और करंट का जो फेज है वो इन लाइन हो जाता है, उस टाइम पर रेजोनेंस होता है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। In RLC circuit the phase of the current with respect to the circuit voltage will be, तो अब कितना मतलब फेज लैग होगा, फेज लीड होगा, ये तो डिपेंड रहेगा एल और सी का वैल्यू क्या होगा उस पर। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which one of the following is the same in all part of the series circuit. कि कौन सा मतलब सारे पार्ट ऑफ सीरीज सर्किट में कौन सा सेम होगा ऐसा पूछा हुआ है। तो सीरीज में क्या सेम होता है, सीरीज में करंट सेम होता है, पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है। The form factor of an AC voltage, form factor मतलब RMS value divide by average value. तो ऑप्शन ए जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। और बीजेटी एज, बीजेटी में मतलब क्या होता है, थ्री पी एन जंक्शन नहीं होता, दो ही होता है, हम ऑलरेडी ऊपर बात कर चुके हैं। थ्री सेमीकंडक्टर लेयर, हाँ बिल्कुल होता है, एन पी एन जैसे होता है। तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next question, the two windings of the transformer is, two windings of the transformer कैसे कनेक्ट होता है, आपने ट्रांसफार्मर देखा होगा तो उसका डायग्राम ऐसा होता है, मतलब ये क्या ड्रॉ किया हुआ है, इंडक्टर ड्रॉ किया हुआ है, इंडक्टिवली लिंक होता है। और hysteresis motor is, hysteresis motor जो होता है वो कांस्टेंट स्पीड मोटर होता है, तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। सीलिंग फैन की यहाँ पे बात की हुई है, जिसमें हम क्या यूज करते हैं for the starting torque to maintain the speed. Ceiling fan uses the capacitor, हाँ आपका capacitor start and capacitor run motor to give the starting torque and the maintain speed. जैसे कि आपका सीलिंग फैन है, उसमें अगर आपका स्पीड कम हो गया या अच्छे से नहीं स्टार्ट हो रहा है तो आप क्या करोगे, आप कैपेसिटर चेंज कर दोगे तो फिर चलने लगेगा। हाँ, सो ये सिंपल क्वेश्चन, इसका आंसर आएगा option B. Next, a stepper motor, stepper motor क्या होता है? स्टेपर मोटर एक डीसी मोटर है, बिल्कुल है। और सिंगल फेज डीसी मोटर है, ये भी है। और मल्टी फेज मोटर भी आप उससे स्टेपर मोटर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो यहाँ पे ऑल ऑफ दिया होता तो ये करेक्ट आंसर होता, मतलब ये ए बी सी तीनों ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है।
The drive motor use in a mixture grinder is, drive motor जो मिक्सचर ग्राइंडर में आप यूज करते हो वो कैसा मोटर होता है? यूनिवर्सल मोटर होता है। हाँ, सो ऑप्शन डी जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर आएगा। जो ड्राइव मोटर आप यूज करते हो मिक्सचर ग्राइंडर में वो कैसा होता है? यूनिवर्सल मोटर जो है होता है। अब watt wire ammeter, hot wire ammeter आपका मेजरमेंट का क्वेश्चन है, can measure AC as well as DC. Hot wire ammeter जो है दोनों मेजर कर सकता है। The device use to indicate the presence of the electric current, ये सारे मेजरमेंट के क्वेश्चन है जहाँ पे आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा गैल्वेनोमीटर। इस क्वेश्चन पे आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका गैल्वेनोमीटर जैसे ब्रिज होता है जिसमें बीच में होता है तो आपका इंडिकेटर करंट करने के लिए उसका यूज हम करते हैं, जीरो डिफ्लेक्शन पे वर्क करता है। A watt hour meter measures, watt hour meter, watt into hour मतलब क्या? एनर्जी। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर आएगा। Volt meter should have, volt meter का देखो यहाँ पे मीटर जब सोर्स वोल्टेज होता है तो इंटरनल रेजिस्टेंस सीरीज में होता है। जब वोल्ट मीटर मतलब आप आउटपुट में लगा रहे हो तो इंटरनल रेजिस्टेंस जो होता है आपका कैसे होगा? पैरेलल में होगा। तो पैरेलल में रेजिस्टेंस हो तब हाई होना चाहिए, सीरीज में हो तब लो होना चाहिए। तो यहाँ पे बात क्या की है? वोल्ट मीटर की बात की है, इसका मतलब वोल्ट मीटर में हाई इंटरनल रेजिस्टेंस होना चाहिए। तो ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। Next question, an oscilloscope can not be use to indicate, oscilloscope जो है वो क्या इंडिकेट नहीं कर सकता है ऐसा पूछा हुआ है। तो ऑसिलोस्कोप जो है वो आपका एनर्जी इंडिकेट नहीं कर सकता। अगेन ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Which is not a function of fuse, fuse का फंक्शन क्या नहीं है ऐसा पूछा हुआ है। तो बाकी सारे देखो, to make sure that current drawn by the appliance can not be excess a certain limit, ये भी बिल्कुल सही आंसर होगा। To limit an amount of power that a device can draw the electric current, ये भी बिल्कुल, मतलब फ्यूज का फंक्शन है सारा, सही आंसर यहाँ पे नहीं, मतलब ये फ्यूज का फंक्शन है। To make it impossible to use appliances that are too large for a given circuit, ये भी होगा। तो अब यहाँ पे ऑप्शन ए जो है फंक्शन ऑफ फ्यूज नहीं है। To ensure there is enough current available for the application, हाँ मतलब आपका कोई भी अप्लायंस है तो उसके लिए इनफ करंट अवेलेबल है कि नहीं, वो फ्यूज जो है वो डिस्क्राइब नहीं करता। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अ टिपिकल फ्रीक्वेंसी काउंटर, आपका जो फ्रीक्वेंसी काउंटर होता है works by indirectly measuring the voltage, is accurate to 6 digit और more, works by indirectly measuring current, has an analog read out. आपका टिपिकली फ्रीक्वेंसी मीटर होता है is accurate to 6 digit और मोर होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिए हुआ है अगेन आपके एडीसी क्वेश्चन है, which one of the following statement is true. तो यहाँ पे ये क्वेश्चन रिपीटेड पूछा हुआ है, मतलब इससे पहले भी आई थिंक क्वेश्चन नंबर 86 और समथिंग था जो सेम क्वेश्चन था। MOSFET is a voltage control device and BJT is the current control device. Semiconductor photodiode uses, semiconductor photodiode uses क्या? फोटोकंडक्टिव इफेक्ट। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next, Zener breakdown result basically due to, मैंने आपको ऊपर बताया था strong electric field across the junction. Avalanche breakdown क्यों होता है? इंपेडेंस की वजह से होता है।
जेनर ब्रेकडाउन क्यों होता है? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका डिजिटल Electronics से पूछा हुआ है, Karnaugh map is use to. Karnaugh map का यूज हम क्यों करते हैं? टू मिनिमाइज द गेट्स और ओनली डिजिटल सर्किट, मतलब आपका नंबर ऑफ गेट्स रिक्वायर्ड जो है वो मिनिमाइज करने के लिए, मतलब आपका बुलियन एक्सप्रेशन जो है उसको मिनिमाइज करने के लिए हम के मैप का यूज करता है, दैट इज कार्नॉफ मैप। तो ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। The circuit shown in the given figure is, circuit shown in the given figure, देखो यहाँ पे जो ये सर्किट है ये क्लियरली विजिबल नहीं है कौन सा सर्किट दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे तीन इनपुट दिए हुए हैं। और यहाँ पे मैं बात करूँ तो अगर आपका मुझे लग रहा है कि ये आपका जो गेट दिया हुआ है ये नॉर गेट है, बाकी सारे और गेट है। हाँ, अगर ऐसा आप कंसिडर कर लो तो ये कंपैरेटर सर्किट हो चुका है। यहाँ पे सर्किट क्योंकि स्कैनिंग लो है, कंप्लीटली सर्किट विजिबल नहीं है, तो यहाँ पे मैं इस क्वेश्चन पे कोई भी कमेंट करना नहीं चाहता हूँ, ठीक है। Next question, a minimise logic circuit for the circuit shown in the figure is. तो देखो यहाँ पे कंप्लीटली विजिबल है, देखो यहाँ बबल है, यहाँ बबल है, यहाँ बबल है, तो ये पूरा दिया हुआ है तो आपको पता चल जाएगा। हाँ, तो इसका क्या करना है, आपको मिनिमाइजेशन करना है। आप मिनिमाइजेशन करोगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ भी दो आंसर सही है। हाँ, आप पूरा एक्स वाई जेड का मतलब ऐसे जैसे किया हुआ है, यहाँ पे बुलियन एक्सप्रेशन लेके मतलब मिनिमाइज करोगे तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी जो है ये दोनों सही आंसर यहाँ पे है। Okay, next, the Venn diagram representing a Boolean expression A plus A dot B. Actually इसका सही आंसर जो है आंसर ए है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन मतलब दे दिया है, जहां से कॉपी पेस्ट किया होगा वहां से गलती से आंसर भी कॉपी हो गया है, तो एक मार्क्स सबको शायद एग्जाम में दे दिया था। हाँ, यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। Okay, A plus A dot B जो होगा वो ऑप्शन ए होगा। तो बाकी सब क्या है इसकी हम बात करते हैं। हाँ, सिर्फ और सिर्फ ए डॉट बी मतलब क्या होगा, ये जो आपका दिया हुआ है ये ए डॉट बी होगा। ओके, ये, ये आपका दिया हुआ जो वेन डायग्राम है सारे, ये वेन डायग्राम है ये नॉर के लिए होता है। हाँ, आपका A bar dot B bar मतलब, और ये जो आपका है, हाँ, A bar plus B bar मतलब आपका क्या होता है, नैंड गेट होता है, ये नैंड गेट का है। ओके, तो ये अगर आपको वेन डायग्राम पूछ ले तब भी आपको आने चाहिए। A circuit shown in the figure is functional equivalent to, अब इस सर्किट में मिनिमाइजेशन करोगे तो आपको पता चल चल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आपको ए बार मिलेगा, यहाँ पे ये डॉट है, हाँ, और यहाँ पे भी ये बबल है मतलब, तो यहाँ पे भी आपको बी बार मिलेगा। सम करोगे अगेन नैंड है, और अगेन आप जो है वो यहाँ से आउटपुट लोगे एंड करके तो आपको मिल जाएगा ये एक्स और गेट का सर्किट जो है वो दिया हुआ है। तो ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next question, which is not an application of the shift register. Shift register का एप्लीकेशन क्या नहीं है ऐसा पूछा हुआ है। तो सिमी ट्रिगर नहीं होता, serial to parallel parallel serial होता है, मतलब सिमी ट्रिगर क्या करता है, स्क्वायर वेव में कन्वर्ट करता है। जो आपका शिफ्ट रजिस्टर स्क्वायर वेव में कन्वर्ट करेगा ही, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। तो सिमी ट्रिगर जो है वो एप्लीकेशन नहीं होता शिफ्ट रजिस्टर का, तो ऑप्शन सी जो यहाँ पे है वो करेक्ट आंसर आएगा। Next question, full adder circuit can be implemented by, full adder circuit जो है can be implemented by multiplexer, बिल्कुल कर सकते हो, हाफ एडर से भी कर सकते हैं, एंड और गेट से भी कर सकते हैं, तो ये सब आंसर में आएगा। एक्चुअली फुल एडर डिकोडर से भी आप इंप्लीमेंट कर सकते हो, हाँ, एनकोडर डिकोडर से भी हो सकता है। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, एक्चुअली सही है, तो यहाँ पे कोई भी हो, मतलब यहाँ पे इस क्वेश्चन गलत है, आप ऐसा बोल सकते हो। Which of the following is can मतलब use to parallel to serial converter, parallel to serial converter. देखो आप many to one parallel to serial converter मतलब क्या, हाँ आपके बहुत सारे पैरेलल इनपुट आ रहे हैं तो उसे सीरियल में कन्वर्ट करना है, इसे कहते हैं पैरेलल टू सीरियल। मतलब क्या होगा आपका मल्टीप्लेक्सर, ऑप्शन सी जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर आएगा। Which of the following flip flop can be converted to D type flip flop, मतलब कौन सा डी में कन्वर्ट कर पाओगे, तो एस आर फ्लिप फ्लॉप। हाँ देखो यहाँ पे उल्टा पूछा हुआ है, which of the following flip flop can not be converted to D flip flop, मतलब किससे आप डी टाइप में कन्वर्ट नहीं कर पाओगे, तो मतलब एस आर को कर सकते हो, जे को कर सकते हो, मास्टर सबको कर सकते हो, तो नन ऑफ these जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो characteristic of the flip flop is, characteristic of the flip flop क्या होती है, तो flip flop is a bistable device with only two stable state, और flip flop has two output signal, output of the complement, मतलब दोनों आउटपुट एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट होता है, बिल्कुल होता है, तो ऑल ऑफ these जो है एज यूजुअल यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। Next, ring counter consist of five flip flop, पांच फ्लिप फ्लॉप मतलब रिंग में पांच फ्लिप फ्लॉप को लगाया हुआ, एक दो तीन चार पाँच, सबको कनेक्ट कर दिया है फ्लिप फ्लॉप को ऐसे, और फिर उसको फीडबैक दे दिया, मतलब ये हो गया आपका रिंग काउंटर। तो कितने स्टेट मिलेंगे, तो पांच स्टेट ही मिलेंगे ना, मतलब आपका जो भी एक होगा, मतलब फॉर एग्जांपल मैं वन जीरो वन वन नंबर को यहाँ से एंटर करूँगा तो पांच स्टेट के बाद मुझे ये नंबर वापस मिल जाएगा। सो ऑप्शन ए जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next, SIM use to data transfer between the microprocessor and IO device. IO device और माइक्रोप्रोसेसर के बीच में मतलब सिंक्रोनस डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, एसिंक्रोनस कर सकते हो, इंटरप्ट ड्रिवन कर सकते हो, सारे कर सकते हो। एज यूजुअल यहाँ पे ऑल ऑफ अबव जो है करेक्ट आंसर है। Next question, the register which keeps the track of the sequence of instruction execution, कौन सा रजिस्टर जो है वो ट्रैक रखेगा, सीक्वेंस कौन सा होगा, तो next instruction to be fetch क्या था, प्रोग्राम काउंटर था, तो ऑप्शन डी जो यहाँ पे हो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता है, address bus of Intel 8085, यहाँ पे अब जो क्वेश्चन है सारे आपके सीओ क्या, तो माइक्रोप्रोसेसर कैसा आप कह सकते हो। The address bus of the Intel 8085 is 16 bit and hence the memory which can be accessed by this address bus is, देखो 16 bit है, 16 bit मतलब क्या होगा आपका टू रेस टू सिक्सटीन, इसकी बात हमने पहले भी की। टू रेस टू सिक्सटीन मतलब क्या होगा, two raise to six into two raise to ten, आप ऐसा लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। टू रेस टू सिक्स का मतलब क्या 64, और टू रेस टू टेन का मतलब क्या 64 के, तो मतलब ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है। Next question, flag which is not use for the branching in the microprocessor, microprocessor में ब्रांचिंग के लिए क्या यूज नहीं होता है ऐसा पूछा हुआ है, तो कैरी होता है, jump if carry, jump if overflow, jump if parity, jump if auxiliary carry, ऐसा नहीं होता। तो ब्रांचिंग के लिए ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग का यूज कभी नहीं करते, तो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा, मतलब ऑप्शन बी यहाँ पे। Next, which type of error detection use binary division, कौन सा एरर डिटेक्शन बाइनरी डिवीजन करता है, तो आपका जो सीआरसी होता है, साइक्लिक रिडंडेंसी चेक होता है, वो बाइनरी डिवीजन करता है, सो ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। Next question, telnet, FTP, SMTP, DNS, HTTP are example of the protocol that are use in application layer, ये सारे प्रोटोकॉल जो है एप्लीकेशन लेयर में यूज होता है, सो ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर आएगा। अगर डीसीएन का क्वेश्चन है।
तो एप्लीकेशन लेयर में ये सारे प्रोटोकॉल आपका जो है आप मतलब यूज़र जो यूज़ करते हैं उसकी बात है, तो वो कहाँ होता है, एप्लीकेशन में होता है। सो ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर आएगा। Next question, blank is a technique which transform an analog telephone circuit in the digital signal and involves three consecutive process, sampling, quantization and encoding. किसमें होता है, पीसीएम में होता है। तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा। Next question, an electrically polarized wave can be broken up into, electrically polarized wave जो है can be broken up into two circularly polarized component, हाँ, rotating in the opposite direction. तो यहाँ पे ऑप्शन बी एंटीना का क्वेश्चन है ये, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। Next question, klystron operation is based on the principle of, klystron operation जो होता है वो किस पे बेस होता है, वेलोसिटी मॉड्यूलेशन पे बेस होता है। तीन इलेक्ट्रॉन होता है, और electron, late electron, reference electron, उसका जो वेलोसिटी मॉड्यूलेशन होता है उस पर पूरा ऑपरेशन ऑफ द माइक्रो जितने भी ट्यूब्स वगैरह है ऑलमोस्ट सबका ऑपरेशन इस पे बेसिकली डिपेंड होता है। So velocity modulation is very important concept in the microwave. Option A is the correct answer. Next question, the following register holds the instruction before it goes to the decoder. तो कौन सा रजिस्टर होगा, that is data register. CO का क्वेश्चन है ये, ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। मैच द फॉलोइंग दिया हुआ है। ट्यून सर्किट, ट्यून सर्किट क्या करेगा, ऑप्शन टू वैरेक्टर डायोड जो है एज ए ट्यून सर्किट जो है आप यूज करते हो। Then as a voltage reference आप क्या यूज करते हो, वोल्टेज रेफरेंस आप जेनर डायोड का यूज करते हो। तो बी में क्या आएगा, चार आएगा। जैसे ऐसा क्वेश्चन है तब यहाँ पे ऐसा लिख लो, वो इजी रहता है। हाँ, high frequency switch, high frequency switch क्या आएगा, सी में अगर आप बात करो तो शॉटकी डायोड का यूज करते हैं तो ऑप्शन वन आएगा। और करंट कंट्रोल एटेन्यूएटर एज क्या यूज करते हो आपका पिन डायोड, मतलब आपका ऑप्शन थ्री आएगा। तो अब देखो A two B four C one D three, तो कौन सा ऑप्शन है, A two B four C one D three, option A जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ओके, ऐसा करोगे तो इजीली हो जाएगा। Next question, the highest speed counter is, highest speed counter कौन सा है, हाईएस्ट स्पीड जो होता है वो सिंक्रोनस काउंटर में होता है। सो ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर आएगा। Next question, in which of the following type of analog digital converter does the conversion time doubles for every bit added to the device. हाँ, मतलब कन्वर्जन टाइम डबल हो जाएगा every bit added to device के लिए, किसमें होगा, काउंटर टाइप एडीसी में होगा। हाँ, तो मतलब आपका ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पे आएगा। So this all about this question paper solution of JTO LICE 2013 question paper of Gujarat circle. इसका Question Paper Solution का टेक्निकल पार्ट के बारे में हमने बात किया। इससे पहले ऑलरेडी मैं आपको बताया, वैसे बहुत सारे Question Paper Solution मैं करवा चुका हूँ। अगर आपको मेरे वीडियोस जो है वो अच्छे लग रहे हैं तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं आपको इस Question Paper Solution नेक्स्ट जब लाऊंगा तब आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहे। और जितने भी आपके ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप जितने भी है, सब में इसको शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट MCQs जो है बहुत सारी एग्जाम में बार बार पूछे MCQs जो है वो इस Question Paper में है। Thank you very much.